दस रुपये का ये गन्ने का रस आपके नींबू के पौधे को फूलों से भर देगा। पौधे से फूल नहीं गिरेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा फूल जो है फल में कन्वर्ट होगा। पुराने ज़माने का ऑर्गेनिक फ़ार्मिंग का फार्मूला आपके लिए लेकर आया हूँ, तो वीडियो में जानेंगे आखिर गन्ने के रस से हम अपने नींबू के पौधे को फलों से, फूलों से कैसे भर सकते हैं। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा। अगर आप पहली बार हमें देख रहे हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिए। उसे हम एक ऐसा ऑर्गेनिक Flower Booster, जिसे देहाती भाषा में फुलवारी द्रव्य बोलते हैं, बनाने वाले हैं, जिसकी सहायता से आपका पौधा जो है फूलों से भर जाएगा, फूल गिरेगा नहीं और ज़्यादा से ज़्यादा फल में कन्वर्ट होगा। तो आपको इसके लिए चाहिए होगा, हम दो लीटर जो है ये Flower Booster बनाएंगे, तो इसके लिए आपके पास 50 एम एल गन्ने का जूस बिना बर्फ़ वाला, बिना नमक वाला चाहिए। सबसे पहले 50 एम एल आपको जो है गन्ने का रस चाहिए, सादा बिल्कुल। इसके अलावा लगभग 50 एम एल ही बटर मिल्क, छाछ या मट्ठा, ये फ्रेश चाहिए। जैसे आप चाहें तो अमूल वगैरह का भी यूज कर सकते हैं, लेकिन वो उसी दिन लेके आना है और उसी दिन वाला आपको चाहिए होगा। तीसरी चीज़ हमें चाहिए होगी ये, ये आपको पंसारी की शॉप में मिलेगी। ये आप पहचान गए हैं तो कमेंट में बताइएगा कौन-कौन इसे जानता है। यह है आपकी दालचीनी। तो दो लीटर Flower Booster के लिए हमारे पास एक सिंपल सा टुकड़ा, एक मान लीजिए चार पाँच ग्राम का ये जो है टुकड़ा होना चाहिए दालचीनी का। इसके अलावा ये ऑप्शनल है, यह है आपका हनी, शहद। अगर है आपके पास तो बहुत अच्छी बात है, नहीं है तब भी इन तीन चीज़ से जो है आपका काम चल जाएगा। तो
लेकिन ये Flower Booster भी नींबू पर तब काम करेगा जब आप ये प्रक्रिया पहले पूरी कर लें। जैसे ही आप Flower Booster यूज़ करेंगे, पौधे पे फूल आएंगे और फूल जो है छोटे-छोटे फलों में कन्वर्ट हो जाएंगे। लेकिन जब किसी पौधे पे ज़्यादा फल आते हैं तो पौधे को ज़्यादा nutrients या पोषक तत्वों की ज़रूरत होती है। और अब अगर आपके पौधे में पोषक तत्वों की कमी हो गई तो ये फूल तो बहुत लाएगा, लेकिन फल कम बनेगा या फल पीला बनकर गिर जाएगा। तो अभी हमें क्या करना है, अपने नींबू के पौधे को बूस्ट करना है, यानी कि कुछ ऐसी चीज़ देनी है जिससे पूरे सीजन आपके नींबू को ज़रूरी पोषक तत्व मिल सके। तो एक दो दिन पानी बंद कर दीजिए जिससे मिट्टी थोड़ी सी ड्राई हो जाए। अब देखिए, चाहे आपका पौधा गमले में है या ज़मीन पर, प्रक्रिया सेम रहेगी। बारह इंच का गमला मान लीजिए, मान लो ये, तो आपको सॉइल की ऊपरी लेयर यानी कि मिट्टी की ऊपरी लेयर एक से डेढ़ इंच बड़ी धीमे धीमे हल्के हाथों से, पौधा हिलने ना पाए। अगर पौधा हिलेगा तो फूल गिर जाएगा। तो ऊपरी लेयर इसकी जो है निकालनी है। और ऊपरी लेयर की जो सॉइल होती है इसमें फर्टिलाइज़र होता है, तो इसे अभी हम फेंकेंगे नहीं, इसे इकट्ठा करेंगे आगे यूज़ करने के लिए। ऐसे ही अगर ज़मीन में नींबू लगा है lemon plant, तो उसकी ए चार से पाँच इंच मिट्टी जो है आपको निकाल कर अलग कर लेनी है, एक थापा बना लें अलग। और ये मिट्टी आपको तब तक निकालनी है जब तक lemon plant की रूट्स ना दिखने लगें, कुछ इस तरीके से। अब देखिए, जब आपके पौधे को nutrients की ज़रूरत है तो हमें कुछ ऐसी चीज़ अब देनी है कि पूरे सीज़न हमारा नींबू इसी nutrients से अपना काम चला सके, लेकिन ये ऊपर ही रह जाएगा। अब हमें एक तरकीब आजमानी है जिससे हम जो भी चीज़ दें वो नींबू के नीचे तक जा सके। तो पहले मैंने अपने वीडियो में ये तरीका आपको दिखाया है, लेकिन एक बार फिर देख लीजिए। तो हम अभी इसे ज़्यादा नहीं छेड़ सकते ना, ज़्यादा गुड़ाई नहीं कर सकते, रूट्स हिल जाएंगी। तो हम यहाँ लेंगे एक नुकीला ये पेचकस। अब ये देखिए मैं इसमें खड्डा बना रहा हूँ, दस पंद्रह खड्डे बना लीजिए ऐसे गड्ढे। तो हम जो भी फर्टिलाइज़र देंगे वो सीधे सीधे हमारे लेमन के नीचे तक जाएगा। मिट्टी भी नहीं हमें निकालनी पड़ रही, पौधा भी हमारा डैमेज नहीं होगा और हमारा जो फर्टिलाइज़र है, जो पोषक तत्व हैं वो नीचे तक जाएंगे, जिससे lemon plant अच्छे तरीके से ग्रोथ कर पाएगा। ठीक है, आपको ऐसे दस पंद्रह गड्ढे जल्दी जल्दी बना लेने हैं। आप देखिए जो चीज़ मैं आपको दिखाने वाला हूँ, सबसे पहले या तो आप ये खोजिए इफ्को का ये सीवीड फर्मेटेड वर्मी कंपोस्ट है। सीवीड जो कि एक ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र है, संपूर्ण पोषक तत्व, ये आपको ऑनलाइन बाज़ार में या शहरों में आसानी से मिल जाएगा। अगर ये ना मिले तो वर्मी कंपोस्ट तो हर व्यक्ति के पास या नर्सरी स्टोर पर मिल ही जाता है, आप ये ले लीजिए। बारह इंच के गमले के लिए हमें कम से कम डेढ़ सौ ग्राम, सौ से दो सौ ग्राम, एवरेज डेढ़ सौ ग्राम मान लीजिए वर्मी कंपोस्ट चाहिए होगा, लेकिन मैं इसे ज़्यादा प्रेफर करूँगा आपके लिए। तो यहाँ पर हम लगभग सौ ग्राम ये सीवीड वाला वर्मी कंपोस्ट लेंगे और लगभग पचास से साठ ग्राम अपना नॉर्मल वाला जो है सीवीड ले लेंगे। तो यहाँ पर मैंने कंपोस्ट और सीवीड फर्टिलाइज़र दोनों लिए हुए हैं, मिक्स करेंगे अच्छे तरीके से। देखिए ये जो हैवी रिच फर्टिलाइज़र हैं ये पौधे को स्लोली रिचार्ज करते रहेंगे। तो हमने जो मिट्टी निकाली थी ना उसमें ये फर्टिलाइज़र एक बार दे देंगे। ये फर्टिलाइज़र आप अमरूद में भी अभी दे सकते हैं, चीकू में दे सकते हैं, आम में भी दे सकते हैं, ये सभी में काम करेंगे। जल्दी ही एक वीडियो हम लेके आएंगे कि आम में आप इसे कैसे यूज़ करें। अब आपको कहना क्या है कि एक हल्की सी वाटरिंग करनी है जिससे ये वर्मी कंपोस्ट हमने जो होल बनाए हैं उनके द्वारा पौधे के नीचे तक जा सके।
पानी को सूख जाने दीजिए। सूख गया पानी। अब जो मिट्टी हमने निकाली थी ना, इसके अंदर भी फर्टिलाइज़र है, इसे भी वेस्टेज नहीं करना है। इसमें से रूट्स, लीव्स निकाल दीजिए और जो मिट्टी जो हमने निकाली थी उतनी मिट्टी आपको दोबारा से फिल कर देनी है। ये हो गया पार्ट वन, प्रक्रिया पहली। यानी कि अब हमारा वो फुलवारी द्रव्य जो Flower Booster गन्ने के रस से हम बनाएंगे ना, वो काम करेगा। लेकिन उसे बनाना कैसे है उसको भी मैं आपको बता देता हूँ। तो शुरू में ही मैंने आपको दिखा दिया कि हमें दो लीटर बनाने के लिए 50 एम एल ये बिल्कुल फ्रेश गन्ने का रस, 50 एम एल छाछ, एक दालचीनी का टुकड़ा और थोड़ा सा शहद ये चाहिए। और इस सबको बनाने के लिए या तो आप प्लास्टिक की बाल्टी यूज़ करें या फिर आ, मिट्टी का बर्तन। प्लास्टिक की बाल्टी हमने ली है और दो लीटर पानी लिया है। वैसे तो इसके लिए जो है आपको जीवामृत चाहिए, आ, लेकिन अगर जीवामृत नहीं है तो साफ पानी ले लीजिए। सबसे पहले ताज़ा गन्ने का रस डाला, बटर मिल्क यानी कि छाछ डाली है, इसे अच्छे तरीके से मिक्स किया है। ऑर्गेनिक जो चीज़ बनती है ना वो लाइफ टाइम काम आती है। इसके बाद एक टुकड़ा दालचीनी का हम इसमें डालेंगे और इसे आप चाहें तो पाउडर बना के डाल सकते हैं। शहद इसमें आप थोड़ा सा डालना है, ज़्यादा ज़्यादा तीन से पाँच ग्राम, तो एक चम्मच मान के चलिए, वन टीस्पून। और अब इस पूरे द्रव्य को एक बार अच्छे से मिलाइए और इसे छोड़ दीजिए चौबीस घंटे के लिए। चौबीस घंटे बाद आप इसे यूज कर सकते हैं। इसका अच्छा रिजल्ट आता है पाँच से दस दिन रखने के बाद। तो फ़िलहाल हम इसे चौबीस घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। चौबीस घंटे के बाद हम आपको इसे नींबू पर यूज करके दिखाएंगे। सांझ का समय हो गया है तो इस Flower Booster को आप हल्की धूप में ही यूज़ करेंगे। और इसे यूज़ करने का सीधा सीधा तरीका है कि जैसे आपने इसे बनाया हुआ है ना, पहले आप इसे छान लीजिए। तो हमने अपना स्पेयर लिया है, उसी में से सीधे सीधे छान लिया है। आपको इसमें पानी वगैरह मिलाने की ज़रूरत नहीं है, सौ परसेंट प्योर इसे ही यूज़ करना है। अपने स्पेयर में इसे भरिए और जिस पौधे पर नींबू पे फूल कम आ रहा है या फूल गिर रहा है या आम पर फूल नहीं आता है, आम पे फूल झड़ रहा है, किसी भी फूलदार पौधे पर या फलदार पौधे पर सप्ताह में दो बार स्प्रे करना है। इसके बाद देखिए फूल बहुत ज़्यादा बनेगा और फल में भी ज़्यादा से ज़्यादा कन्वर्ट होगा। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं।